8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस महिलाओं की उपलब्धियों, जज्बों, ऐतिहासिक यात्राओं एवं उनके जीवन की उपलब्धियों को याद करने के लिए मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस संयुक्त राष्ट्र द्वारा चयनित राजनीतिक एवं मानव अधिकार को ध्यान में रखते हुए महिलाओं के राजनीतिक और सामाजिक उत्थान के लिए भी मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च को ही क्यों मनाया जाता है? दरअसल अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस एक मजदूर आंदोलन से उपजा है। इसका बीजारोपण साल 1908 में हुआ था, जब पंद्रह हज़ार औरतों ने न्यूयॉर्क शहर में मार्च निकालकर नौकरी में कम घंटों की मांग की थी। इसके अलावा उनकी मांग थी कि उन्हें बेहतर वेतन दिया जाए और मतदान करने का अधिकार भी दिया जाए। इसके बाद ठीक एक साल के बाद सोशलिस्ट पार्टी ऑफ अमेरिका ने इस दिन को पहला राष्ट्रीय महिला दिवस घोषित कर दिया। इसे अंतर्राष्ट्रीय बनाने का आइडिया भी एक महिला का ही था। क्लारा जेटकिन ने 1910 में कोपेनहेगन में कामकाजी महिलाओं की एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस के दौरान अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाने का सुझाव दिया। उस वक्त कॉन्फ्रेंस में सत्रह देशों की सौ महिलाएँ मौजूद थी। उन सभी ने इस सुझाव का समर्थन किया। सबसे पहले 1911 में ऑस्ट्रेलिया, डेनमार्क, जर्मनी और स्विट्ज़रलैंड में अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया गया था, लेकिन तकनीकी तौर पर हम एक सौ नौवां अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस आज मना रही हैं। क्लारा जेटकिन ने महिला दिवस मनाने की कोई तारीख भी पक्की नहीं की थी। सन 1917 में युद्ध के दौरान रूस की महिलाओं ने ब्रेड एंड पीस यानी कि खाना और शांति की मांग की। महिलाओं की हड़ताल ने वहां के सम्राट निकोलस को पद छोड़ने के लिए मजबूर कर दिया और अंतरिम सरकार ने महिलाओं को मतदान का अधिकार दे दिया। उस समय रूस में जूलियन कैलेंडर का प्रयोग होता था। जिस दिन महिलाओं ने यह हड़ताल शुरू की थी वो तारीख तेईस फरवरी थी। ग्रेगोरियन कैलेंडर में ये दिन 8 मार्च का था और उसी दिन के से अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च को मनाया जाने लगा। इस दिन महिलाएँ और पुरुष एक दूसरे को फूल देकर एक दूसरे का सम्मान करते हैं और खुशी जाहिर करते हैं। सन 2022 की अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की थीम है gender equality today for a sustainable tomorrow, यानी कि मजबूत भविष्य के लिए लैंगिक समानता जरूरी है। विश्व की हर महिला के सम्मान में 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है।
आठ मार्च को मनाए जाने वाले अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर संपूर्ण विश्व की महिलाएँ देश, जात पात, भाषा, राजनीतिक, सांस्कृतिक भेदभाव से परे एकजुट होकर इस दिन को मनाती हैं। भारत में भी महिला दिवस व्यापक रूप से मनाया जाने लगा है। पूरे देश में इस दिन महिलाओं को समाज में उनके विशेष योगदान के लिए सम्मानित किया जाता है और समारोह आयोजित किए जाते हैं।